नासा बर्फ के गोले पर एलियंस की खोज करने जा रहा है। ये बर्फ का गोला बृहस्पति का चौथे सबसे बड़ा चंद्रमा यूरोपा है और इस उपग्रह की सतह पर बर्फ की कई मील मोटी चादर है और इस पर रिसर्च के लिए अमेरिकन स्पेस एजेंसी 10 अक्टूबर को अपना महत्वाकांक्षी यूरोपा क्लिपर मिशन लॉन्च करने वाली है। जो स्पेसक्राफ्ट यूरोपा तक जाएगा वो नासा का अब तक का सबसे हाईटेक स्पेस यान है और नासा का यूरोप क्लिपर मिशन 2030 तक यूरोपा तक पहुंचेगा। नासा वैज्ञानिक लिने क्वेक हेंडरसन ने एक पॉडकास्ट में भी बताया कि ये मिशन यूरोपा की संरचना और भूविज्ञान को समझने के साथ ही ये भी तय करेगा कि क्या कभी यहाँ जीवन की संभावना है। बृहस्पति के चंद्रमा पर पहुँचने से पहले ये मिशन बृहस्पति की परिक्रमा करेगा, इसके बाद यूरोपा की तरफ बढ़ेगा और उसके भी 50 से ज्यादा चक्कर लगाकर यूरोपा के रहस्यों को खंगालेगा। यूरोपा बृहस्पति का चौथा सबसे बड़ा चंद्रमा है जो हमारे चंद्रमा से थोड़ा छोटा है। दूर से देखने पर यह सिर्फ बर्फ का सफेद गोला दिखाई देता है। नासा वैज्ञानिक लिने क्वेक हेंडरसन कहती है कि जब आप इसके नजदीक जाएँगे तो इसमें दरारें और गड्ढे नजर आते हैं जो भूरे रंग के हैं। लिने के मुताबिक ये उपग्रह बेहद ठंडा है जिसके अधिकतम तापमान 225 डिग्री फ़ारेनहाइट है। न्यूनतम ये और भी ज्यादा जा सकता है। इसकी सतह पर ऐसी दरारें दिखती हैं जैसे किसी विशालकाय जीव ने इसे अपने नाखूनों से घसीटा हो। यूरोपा में बर्फ सतह हिलती दिखाई दी है। नासा का अनुमान है कि इन सतहों के नीचे महासागर हो सकता है और ऐसा है तो यहाँ या तो जीवन भी है या जीवन की संभावना है। नासा के वैज्ञानिक यूरोपा क्लिपर से ये जवाब तलाशने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या यूरोपा में बर्फ के नीचे एलियंस का घर है। लिने क्वेक हेंडरसन कहती है कि इस मिशन से हम ये साबित करेंगे कि यूरोपा में वे तत्व मौजूद है जहाँ जीवन को संभव बना सकते हैं। नासा स्पेस में एलियंस होने की संभावना जता चुका है। स्पेस एजेंसी का दावा है कि उसे ऐसा बायो सिग्नेचर मिले हैं। दरअसल शुक्र के वायुमंडल में फॉस्फीन गैस भी मिली है। धरती पर फॉस्फीन मिलती है जिसे पारिस्थितिकी तंत्र बनाने वाली माना जाता है और ऐसे में वैज्ञानिक ये अंदेशा जता चुके हैं कि शुक्र या उसके आसपास एलियंस हो सकते हैं। वैज्ञानिक ये भी मानते हैं कि शुक्र के वायुमंडल में ज्वालामुखी की वजह से ऐसा होना संभव हो सकता है।